आज मैं बताऊँगा कि क्यों दिल की धड़कन असामान्य हो जाती है और आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। मुझे भी इसका सामना करना पड़ा है। मुझे लगता था कि मेरे दिल में ही कोई समस्या है, लेकिन ऐसा नहीं था। मैं आपको इसकी जानकारी दूँगा। इस स्थिति में दिल फड़कने लगता है, धड़कन असामान्य हो जाती है, ये समस्या आती जाती रहती है। और इससे पहले कि मैं इसके सबसे आम कारण की बात करूँ, मैं उन सभी कारणों की बात करना चाहता हूँ जिनके कारण आपको ये समस्या हो सकती है। तनाव इसका सबसे पहला कारण है। तनाव से कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम प्रभावित हो जाता है। इसके कारण कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को चलाने वाले इलेक्ट्रोलाइट प्रभावित होने लगते हैं। तनाव के कारण दिल असामान्य तरीके से काम करने लगता है। नंबर दो है कैफीन। बहुत ज्यादा कैफीन से ये समस्या हो सकती है। कैफीन एक स्टिमुलेंट है और ये दिल को प्रभावित कर सकता है। मैं दिन भर में एक कप कॉफी ही पीता हूँ, वो भी सुबह के समय। पहले जब मैं कॉलेज में था, मैं बहुत ज्यादा कॉफी पिया करता था, लेकिन कॉलेज के मुकाबले अब मेरी सेहत ज्यादा अच्छी है। मैं इसको लेकर एक बात कहना चाहता हूँ, आपको दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए। उस समय पर मैंने ऐसा नहीं किया, मुझे बहुत ज्यादा दर्द और परेशानी का सामना करना पड़ा। मुझे बाद में ये बात समझ आई। इसलिए सेहत बिगड़ने से पहले चीजें ठीक करने की कोशिश करें। जब बाद में भी करना है तो पहले क्यों नहीं। नंबर तीन है वाइन। आपने सही सुना, वाइन पीने से दिल की धड़कन असामान्य हो सकती है। इसका कारण एल्कोहल हो सकता है या ऐसा भी हो सकता है कि आपको वाइन में मौजूद सल्फाइट से एलर्जी हो। नंबर चार है ग्लूटन। ग्लूटन कुछ अनाजों में मौजूद एक प्रोटीन है। ये एकमात्र ऐसा प्रोटीन है जिसे हमारा शरीर पचा नहीं सकता। ग्लूटन हमारी आंत को प्रभावित कर सकता है और जो कोई भी चीज हमारी आंतों में पहुंचती है उससे हमारा दिमाग और दिल प्रभावित हो सकता है। शरीर में खाना पचाने वाली ऑर्गन का दिल और लिवर से करीबी रिश्ता होता है। ये सभी अंग आपकी छाती के अंदर करीब से जुड़े होते हैं। खासकर जब आपका लिवर फैटी हो जाता है, लिवर फूलने के बाद दूसरे अंगों को दबाने लगता है। यहां तक कि गॉलब्लैडर के फूलने पर वह दिल को प्रभावित कर सकता है। अगर बाइल डक्ट में स्लज है और ये डक्ट लिवर और गॉलब्लैडर से जुड़ा हुआ है तो उसके कारण भी दिल की धड़कन असामान्य हो सकती है। फूड एलर्जी की बात करते हैं। फूड एलर्जी के कारण आपकी पल्स रेट बढ़ने लगती है। फूड एलर्जी की स्थिति में भी आपको एक संबंध देखने को मिलता है जो गैस्ट्रोकार्डियाक सिंड्रोम या gastro digestion cardiac heart syndrome की श्रेणी में आता है। इस स्थिति में आप कुछ चीजें खाते हैं जो दूसरी चीजों के अनुकूल नहीं होती और फिर आपको उसके लक्षणों का सामना करना पड़ता है। दिल की धड़कन असामान्य हो जाती है, सीने में जलन होने लगती है, आपको गैस हो सकती है, पेट फूल सकता है, छाती में दर्द भी हो सकता है। अगर मेरे दिल की धड़कन असामान्य हो रही है तो मैं सबसे पहले इस बात पर ध्यान दूंगा कि कहीं जो मैं खा रहा हूं उससे कोई समस्या तो पैदा नहीं हो रही है। मैं आपको कुछ दवाओं से भी अवगत करवाना चाहता हूं, खासकर ऐसी दवाएं जो आपके साइनस को खोलती हैं, एंटीबायोटिक, एंटीफंगल, थायराइड, दिमागी डिप्रेशन दूर करने वाली दवाएं। ये सभी दवाएं दिल को प्रभावित करके धड़कन असामान्य कर सकती हैं। अगर आप ये दवाएं लेंगे तो आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि इनके क्या दुष्प्रभाव देखने को मिल सकते हैं।
नंबर सात है हाइपरथायराइडिज्म। ये समस्या इतनी आम नहीं है, लेकिन अगर आपको ये समस्या है, आपका थायराइड बहुत तेजी से काम करता है, उसके कारण आपके दिल की धड़कन असामान्य हो सकती है, आपको गंभीर अरिथमिया भी हो सकता है। नंबर आठ है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। इसकी पहचान करने के लिए आप ट्राईफील्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड टेस्टर का उपयोग कर सकते हैं। मैं अपने कमरे में गया, अपने कंप्यूटर को देखा, मैं अपने पूरे घर में घूमा और देखा कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड किस जगह से निकल रही है। मुझे हैरानी हुई कि मेरे बेड के पीछे से बहुत ज्यादा फील्ड निकल रही थी। ये फील्ड मेरे बेड से आठ फीट आगे तक निकल रही थी। यह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बहुत शक्तिशाली थी। मैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में नहा रहा था। क्या आप जानते हैं कि आपका दिल भी इलेक्ट्रिकल होता है? फिर मैंने एक इलेक्ट्रीशियन बुलाया, उसने दीवार तोड़ी, कनेक्शन की जांच की, जिसने भी यहाँ पहले तार जोड़े थे, उसे मालूम नहीं था कि वह क्या कर रहा है, शायद वह पिया हुआ था क्योंकि उसने सारा काम खराब कर दिया था। जब मेरे इलेक्ट्रीशियन ने तार ठीक किए, मेरी नींद में बहुत ज्यादा सुधार आया, मैं सुबह उठकर तरोताजा महसूस करने लगा और दिल की असामान्य धड़कन दूर होने लगी। आप अपना कंप्यूटर, बैटरी, इन्वर्टर या तारों की जांच कर सकते हैं और आपको हैरानी होगी कि ये सभी चीजें कितनी ज्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा करती हैं। आप अपने सोने की जगह से इन्हें दूर रख सकते हैं। नंबर नौ, जरूरत से ज्यादा कसरत के कारण दिल में समस्याएं पैदा हो सकती हैं, खासकर यदि आप आराम या नींद नहीं ले रहे हैं। मैंने बहुत सारे मरीज देखे हैं जो जरूरत से ज्यादा कसरत करते थे और उनके दिल की धड़कन असामान्य होने लगी। उसके लिए हमने उनके जीवन में कुछ बदलाव किए और उनकी समस्या दूर होने लगी। नंबर दस बेहद आम समस्या है। आप में मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। जब कोई इंसान अरिथमिया का सामना करता है, उसके दिल की धड़कन असामान्य हो जाती है। उसमें हमें मैग्नीशियम की कमी दिखाई देती है। मैं कहना चाहता हूं कि ये समस्या पोटेशियम की कमी से भी पैदा हो सकती है। छियासठ प्रतिशत लोगों में मैग्नीशियम की कमी है, क्योंकि अधिकांश मैग्नीशियम हमें सब्जियों और सलाद से मिलता है और दुनिया भर में एक औसत इंसान रोजाना डेढ़ कटोरी सब्जी ही खाता है। आपको रोजाना सात से दस कटोरी सलाद खाना चाहिए। अगर आप सब्जी खा रहे हैं तो आप चार से पांच कटोरी सब्जी खा सकते हैं। आपकी समस्या का कारण ये हो सकता है कि आपको अपनी डाइट से पर्याप्त मैग्नीशियम नहीं मिल रहा है। क्लोरोफिल को बनाने में मैग्नीशियम का बड़ा हाथ रहता है। पौधों में हरी चीज क्लोरोफिल होती है। क्लोरोफिल आपके खून की तरह होता है, लेकिन उसकी केमिस्ट्री कुछ अलग होती है। हमारे खून में आयरन होता है जो लाल रंग का होता है, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है जिसका रंग हरा होता है। जब आप फूड्स को रिफाइंड करते हैं और रिफाइंड शुगर खाते हैं तो उनसे आपको मुश्किल से ही मैग्नीशियम मिल पाता है। अगर आप ब्लड टेस्ट करवाते हैं और उसमें मैग्नीशियम सामान्य निकलता है तो याद रखें कि अधिकांश मैग्नीशियम लगभग निन्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत मैग्नीशियम आपके सेल्स के अंदर होता है। ये बाहर नहीं होता, खून में मौजूद नहीं होता, सेल के अंदर होता है। इसलिए इंट्रासेल्यूलर मैग्नीशियम टेस्ट करने पर ही आपको इसकी जानकारी मिलेगी। कई दवाएं शरीर में मैग्नीशियम की कमी कर सकती हैं, मानसिक तनाव के कारण मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। आप कई काम कर सकते हैं।
मुझे लगता है कि ज्यादा हरा सलाद खाना आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। आप सात से दस कटोरी सलाद खा सकते हैं। एक कटोरी में कितना सलाद आएगा? एक मुट्ठी सलाद एक कटोरी के बराबर होना चाहिए। आप सप्लीमेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट लेने की सलाह दूंगा। कहने का मतलब यह है कि मैग्नीशियम एक बेहद आम इलेक्ट्रोलाइट है और अगर आप सब्जियां खाएंगे तो आप एक तीर से दो निशाने करेंगे। सब्जियों से आपको पोटेशियम और मैग्नीशियम मिल जाएगा। अगर आप में इनकी कमी है तो उसे दूर करने के लिए आपको थोड़ा समय लग सकता है। इसमें कुछ हफ्तों और कुछ महीनों का समय भी लग सकता है। ये कमी रातों रात दूर नहीं होती। मुझे लगता है कि यदि आपके दिल की धड़कन असामान्य है, ये आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण विषय हो सकता है, क्योंकि अभी हम पाचन के विषय पर बात कर रहे हैं जिससे आपका दिल प्रभावित हो सकता है, तो आपको गॉलब्लैडर के बारे में भी अधिक जानकारी प्राप्त करनी चाहिए। उसके लिए आप यहाँ पर दिया वीडियो देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करें।